हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। चलिए स्टार्ट करते हैं ट्वेल्थ और थर्टीन फेब के करंट अफेयर। जैसा कि आप सबको पता है कि डेली करंट अफेयर की क्लास हमारी आती है, तो 12 और 13 फरवरी के करंट अफेयर डिस्कस करेंगे। तो आइए चलिए स्टार्ट करते हैं। Telegram के लिंक पर इंग्लिश और हिंदी दोनों लैंग्वेजेस में जो हमारा कंटेंट है वो उपस्थित है, तो आप पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं, नोट्स भी बना सकते हैं। सबसे पहले हम डेज के ऊपर चर्चा करते हैं। जैसा कि आप सबको बहुत अच्छे से पता है, तो हम राष्ट्रीय उत्पादकता सप्ताह के बारे में बात करेंगे, जिसको 12 से लेकर 18 फरवरी के बीच में मनाया जा रहा है। और इस समय राष्ट्रीय उत्पादकता परिषद है हमारे देश में, जिसकी 66 नंबर की वर्षगांठ भी हम क्या कर रहे हैं, सेलिब्रेट कर रहे हैं। साथ में भारत सरकार के द्वारा 1958 में है ना एक सोसाइटी के रूप में इस परिषद की, इस काउंसिल, इस काउंसिल की स्थापना करी गई थी, जिससे कि राष्ट्रीय उत्पादकता को बढ़ाया जा सके। और इस बार की जो थीम है वो क्या है, तो इनोवेट। क्या नाम है इस बार की थीम का, तो इनोवेट थीम के साथ हम राष्ट्रीय उत्पादकता दिवस मना रहे हैं, जो हर साल 12 फरवरी को मनाया जाता है। और 12 से लेकर 18 फरवरी के बीच में राष्ट्रीय उत्पादकता सप्ताह भी हम मना रहे हैं। क्लियर? आइए नेक्स्ट बात कर लेते हैं राष्ट्रीय उत्पादकता परिषद के बारे में, जिसके बारे में मैंने आपको अभी बताया कि 1958 में इसकी स्थापना करी गई थी। और इसका मुख्य उद्देश्य क्या है कि हमारे देश में जो प्रोडक्टिविटी है उसको किस तरीके से ज्यादा से ज्यादा बढ़ाया जा सके, इस बात पर काम करता है ये परिषद। ओके, नेक्स्ट बात करेंगे अंतर्राष्ट्रीय डार्विन दिवस के बारे में। जैसा कि डार्विन, चार्ल्स डार्विन के नाम से हम इनको जानते हैं, ये प्रकृतिवादी थे, प्रकृतिवादी वैज्ञानिक थे। इन्होंने यात्राएं करी, 5 साल की यात्राएं करी, जगह-जगह पर जाकर इन्होंने जीवाश्मों को का अध्ययन किया और उसके बाद उनका जो प्राकृतिक वातावरण से संबंध था उसके बारे में बताया। और उन्होंने कहा कि जो, जो भी जीव प्रकृति से लड़ लेता है, प्रकृति के अनुसार अपने आप को ढाल लेता है, वो जीवित रहता है, और जो ऐसा नहीं कर पाता वो हमेशा के लिए समाप्त हो जाता है। तो चार्ल्स डार्विन की याद में ही हर साल 12 फरवरी को अंतर्राष्ट्रीय डार्विन दिवस मनाया जाता है। ओके, इस बात को जरूर याद रख लेंगे। क्लियर? अच्छा, चार्ल्स डार्विन के बारे में जैसा कि मैंने आपको बता ही दिया है कि ये प्रकृतिवादी थे और विभिन्न द्वीपों पर जाकर 5 साल की यात्राएं करी, जीवाश्मों का अध्ययन करा और उसके बाद इनकी जो बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरी रही है वो नेचुरल सिलेक्शन की जो थ्योरी रही है और इनकी बुक जो रही है the origin of the species, जिसको इन्होंने 1859 में लिखा था। ओके, तो इस बात को जरूर याद रख लेंगे। नेक्स्ट बात करेंगे हम आतंकवाद के लिए अनुकूल हिंसक उग्रवाद की रोकथाम के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है। कुल मिलाकर कहने का मतलब यह है कि आतंकवाद के विरोध में जो दिन मनाया जाता है, आतंकवाद की रोकथाम के लिए जो दिन मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, उसको भी हम 12 फरवरी को मनाते हैं। ओके, नेक्स्ट बात करेंगे विश्व रेडियो दिवस के बारे में, जिसको 13 फेब को मनाया जाता है। यानी वर्ल्ड रेडियो डे हम कब मनाते हैं, तो 13 फेब को मनाते हैं। इस बात को जरूर ध्यान में रख लेंगे। 2012 में संयुक्त राष्ट्र महासभा के द्वारा ये डिसाइड किया गया था कि हर साल अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर विश्व रेडियो दिवस मनाया जाएगा। अगर मैं भारत के बारे में बात करूं तो प्रेजेंट टाइम में भारत में 479 रेलवे स्टेशन आपको, रेडियो स्टेशन आपको देखने को मिल जाएँगे। ओके, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस हर साल 8 मार्च को मनाते हैं और साथ में ही जो राष्ट्रीय महिला दिवस है वो हम हर साल भारत में 13 फरवरी को मनाते हैं। कब मनाते हैं? 13 फरवरी को मनाते हैं। अच्छा, जो हमारे देश में, हमारे देश की पहली महिला राज्यपाल थी उनका क्या नाम था? तो हमारे देश में पहली जो महिला राज्यपाल थी वो थी सरोजनी नायडू जी। और सरोजनी नायडू जी का जो बर्थ एनिवर्सरी है, जो उनका जन्मदिन है, वो हर साल 13 फरवरी को मनाया जाता है। तो इनकी याद में ही और इनकी, इनका जो एक स्वतंत्रता सेनानी के रूप में काम किया और पहली महिला जो भारत के किसी प्रदेश की राज्यपाल बनी थी सरोजनी नायडू जी, उनकी याद में हम राष्ट्रीय महिला दिवस हर साल 13 फरवरी को मनाते हैं। अच्छा, ये कहाँ की राज्यपाल बनी थी? तो जो संयुक्त प्रांत है, अवध वाला और जो आगरा वाला क्षेत्र है उसको संयुक्त प्रांत कहा जाता था। कुल मिला के कहने का मतलब ये है कि जो उत्तर प्रदेश है उसको संयुक्त प्रांत कहा जाता था पहले। तो उस संयुक्त प्रांत की ये पहली राज्यपाल बनी थी, पहली महिला राज्यपाल। क्लियर? नेक्स्ट बात कर लेते हैं अंतर्राष्ट्रीय एपिलेप्सी दिवस के बारे में। एपिलेप्सी को हम मिर्गी कहते हैं, जिसको हम हर साल 12 फरवरी को मनाते हैं एक तरीके से। जो न्यूरोलॉजिकल एक बीमारी है, ये न्यूरो, न्यूरोलॉजिकल एक एक समस्या है, तो इससे निपटने के लिए इंटरनेशनल एपिलेप्सी डे कब मनाया जाता है? तो 12 फरवरी को मनाया जाता है। इसकी शुरुआत 2015 में करी गई थी। क्लियर? इस बात को भी जरूर याद रख लेंगे। इंटरनेशनल ब्यूरो ऑफ एपिलेप्सी और इंटरनेशनल लीग अगेंस्ट एपिलेप्सी की एक पहल के माध्यम से, एक इनिशिएटिव के माध्यम से। ओके, जो फरवरी का दूसरा सोमवार होता है उस दिन हर साल मनाया जाता है, इस बात को जरूर ध्यान में रख लेंगे। तो इस बार ये 12 फरवरी जो है, जो सोमवार है वो 12 फरवरी को आया है, तो इसलिए हम 12 फरवरी को अंतर्राष्ट्रीय एपिलेप्सी, जिसको हम मिर्गी कहते हैं, वो दिन मना रहे हैं। नेक्स्ट चर्चा करेंगे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के बारे में। ओके, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, आधुनिक प्रभावशाली लोगों के लिए सरकार के द्वारा कुछ पुरस्कार की शुरुआत करी गई है। यानी राष्ट्रीय स्तर पर जो लोग टैलेंटेड हैं, जो लोग रचनाकार हैं, जो लोग क्रिएटिव हैं, डिजिटली जिन्होंने कुछ काम किया है, उनके लिए राष्ट्रीय रचनाकार पुरस्कार की स्थापना करी गई है। तो इस बात को जरूर ध्यान में रख लेंगे। और कुल मिला के 20 से अधिक श्रेणियों में इसको स्थापित किया गया है, इस बात को भी जरूर ध्यान में रख लेंगे। जिसमें सबसे विशिष्ट श्रेणी क्या है? तो डिस्प्रट disruptor of the year, okay, और celebrity creator of the year, इसमें जो सबसे प्रमुख श्रेणियां हैं वो हैं। क्लियर? आइए नेक्स्ट बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर टू के बारे में। तो ईपीएफओ, क्या ईपीएफओ में जो पीएफ जमा है उस पर ब्याज दर को बढ़ा दिया गया है। ओके, तो जो ईपीएफओ है उसमें जो ब्याज दर को बढ़ाया गया है उसमें परसेंटेज कितना बढ़ाया गया है यहाँ पर पूछा जा रहा है। तो ये जो परसेंटेज है इसको बढ़ाकर 8.25% कर दिया गया है। कितना कर दिया गया है? 8.25%। क्लियर? नेक्स्ट चर्चा कर लेते हैं। देखो ये जो ब्याज दर बढ़ाई गई है वो तीन साल के सबसे ज्यादा उच्चतम स्तर पर बनाई गई, यानी कि अभी तक का हाईएस्ट लेवल की जो बढ़ोतरी है वो करी गई है ब्याज दर में ईपीएफओ के। और कितना परसेंटेज है, है तो 8.25% है। इस बात को जम्मू और कश्मीर में एससी और एसटी से संबंधित विधेयक को कहाँ से मंजूरी मिली है? तो एससी और एसटी एससी और एसटी का जो विधेयक है उसको मंजूरी मिल गई है। जम्मू कश्मीर से संबंधित यह विधेयक है और इसको लोकसभा में मंजूरी दे दी गई है, जिसके बारे में हम डिस्कस करने जा रहे हैं। ये विधेयक क्या है और इसमें क्या किया जाएगा, इसके बारे में बात कर लेते हैं। तो लोकसभा में जो विधेयक पारित हुआ है उसमें जम्मू कश्मीर स्थानीय निकाय कानून संशोधन विधेयक 2024 ओके? तो इस विधेयक के तहत, इस विधेयक के तहत आप देखेंगे कि ओबीसी को आरक्षण दिया जाएगा जम्मू और कश्मीर में। जम्मू कश्मीर में जो पंचायत है या नगर पालिका है उस पर ओबीसी के जो सीटें हैं उसके लिए कुछ किसी भी तरीके के आरक्षण की व्यवस्था नहीं थी, लेकिन इस संशोधन के माध्यम से अब ओबीसी को क्या दिया जाएगा, रिजर्वेशन दिया जाएगा और तीन विधेयकों को मंजूरी दे दी गई है जम्मू कश्मीर के लिए। दूसरा जो विधेयक है वो कौन सा है? तो अनुसूचित जनजाति आदेश विधेयक 2024, यानी कि जो एसटी हैं उनके लिए ये ये विधेयक लेकर आया गया है, उनके लिए रिजर्वेशन की व्यवस्था करी गई है। और कुछ जो एसटी की कैटेगरी में जिनको रखा गया है वो है गड्ढा ब्राह्मण, कोली, पद्दारी जनजाति और पहाड़ी जनजातीय समुदाय। इसके बाद जम्मू कश्मीर अनुसूचित जाति आदेश संशोधन विधेयक 2024, इस विधेयक के तहत जो एससी कैटेगरी के लोग हैं उनके लिए रिजर्वेशन की व्यवस्था करी गई है। और इसमें जिन लोगों को लिया गया है उसमें कौन है, तो चूरा, वाल्मीकि, भंगी, मेहतर समुदाय के लोग इसमें शामिल हैं। ओके, आइए नेक्स्ट बात कर लेते हैं यूपीआई और रुपए के बारे में। तो यूपीआई और रुपए जो कार्ड है उसका शुभारंभ किया गया है इन दो देशों में 12 फरवरी को। ये देश कौन से हैं जहां पर भारत का यूपीआई और रुपए चलेगा, है ना? तो वो देश है श्रीलंका और मॉरिशस। श्रीलंका के बारे में जैसा कि हम सबको पता था और पिछले साल मैंने आपको पढ़ाया था, कई क्लासेस में मैंने आपको बताया है कि भारतीय रिजर्व Bank की पूरी तरीके से कोशिश कर रहा है कि जो व्यापार हो भारतीय रुपए में हो, है ना। तो इसी के तहत एक पहल है यूपीआई और रुपए कार्ड में जो कार्ड का शुभारंभ करना दूसरे देशों में। तो श्रीलंका और मॉरिशस में ऐसा किया गया है, 12 फरवरी को किया गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, श्रीलंका के राष्ट्रपति रानिल विक्रमसिंघे हैं और मॉरिशस के जो प्रधानमंत्री हैं प्रविंद जुगनाथ, इन्होंने डिजिटली वित्तीय समावेशन के लिए, उसको बढ़ावा देने के लिए एक प्रमुख रोल, एक, एक प्रमुख इनिशिएटिव बताया है इस कार्ड के शुभारंभ को। नेक्स्ट चर्चा कर लेते हैं मुंबई, सूरत और वाराणसी और विजाग के लिए नीति आयोग ने क्या शुरू किया है। तो देखो ये जो हमारा नीति आयोग है जिसको हम थिंक टैंक बोलते हैं, इसके माध्यम से मुंबई, मुंबई, सूरत जो गुजरात में है, वाराणसी यूपी में और विजाग, यहाँ पर आर्थिक परिवर्तन योजनाएं लेकर आई जाएंगी। अच्छा, ये आर्थिक परियोजनाएं किस तरीके की हैं इसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। तो देखो जैसा कि भारत का मोटिव ये है कि दो हज़ार सैंतालीस तक भारत की जो अर्थव्यवस्था है वो पूरी तरीके से 30 ट्रिलियन डॉलर हो जाए, 30 ट्रिलियन अमेरिकी डॉलर हो जाए। तो इन्हीं बातों को ध्यान में रखते हुए इन पांच क्षेत्रों के लिए ये जो आर्थिक परिवर्तन योजनाएँ हैं वो लेकर आया गया है। इसके तहत आर्थिक विकास होगा, सामाजिक प्रगति होगी और साथ में पर्यावरण की स्थिरता के ऊपर भी ध्यान दिया जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे संगीत नाटक अकादमी के बारे में। संगीत, जो संगीत नाटक अकादमी है वो अपना एक सांस्कृतिक केंद्र खोलेगा और इसके लिए स्थापना करेगा कहाँ पर? तो हैदराबाद में संगीत नाटक अकादमी का सांस्कृतिक केंद्र स्थापित किया जाएगा, है ना। तो जरूर ध्यान रख लेंगे, दक्षिण भारत में सांस्कृतिक केंद्र के रूप में स्थापित किया जाएगा संस्कृति मंत्रालय के द्वारा, कहाँ पर? हैदराबाद में। क्लियर? जिसमें कि जो सांस्कृतिक विरासत है, कठपुतली वाला है, थिएटर है, आदिवासी कला है, संगीत लोक कला है, इन सब विधाओं में ये जो सांस्कृतिक केंद्र है वो महत्वपूर्ण रोल अदा करेगा। क्लियर? नेक्स्ट बात, बात कर लेते हैं। फिनलैंड के राष्ट्रपति का चुनाव हुआ जिसमें फिनलैंड के भूतपूर्व प्रधानमंत्री रहे हैं, इन्होंने जीत हासिल कर ली है। ठीक है, प्रधानमंत्री थे लेकिन अब ये राष्ट्रपति बन गए हैं। इनका नाम क्या है? स्क्रीन पर जिसे आप देख रहे हैं इनका नाम है अलेक्जेंडर स्टब। क्या नाम है? अलेक्जेंडर स्टब। ओके, और इन्होंने राष्ट्रपति का चुनाव जीत लिया है फिनलैंड में। नेक्स्ट बात करेंगे चेन्नई सुपर किंग्स ने किसके साथ स्पॉन्सरशिप डील साइन करी है? तो चेन्नई सुपर किंग्स के कप्तान कौन है? तो महेंद्र सिंह धोनी है। तो महेंद्र सिंह धोनी के साथ में ये जो टाई अप किया गया है, ये जो डील करी गई है, जो चेन्नई सुपर किंग्स ने जो डील करी है वो किसके साथ करी है? तो एतिहाद एयरवेज के साथ करी है। किसके साथ करी है? एतिहाद एयरवेज के साथ करी है। इस बात को जरूर ध्यान में रख लेंगे। क्लियर? नेक्स्ट बात कर लेते हैं आईपीएल 2024 में चेन्नई सुपर किंग्स के, के लिए ब्रांड ब्रांड एम्बेसडर के रूप में किसको शामिल किया गया है? तो ब्रांड एम्बेसडर के रूप में चेन्नई सुपर किंग्स 2024 के लिए इसकी ब्रांडिंग करेंगी कैटरीना कैफ। क्लियर? नेक्स्ट बात कर लेते हैं Paytm e commerce company. Paytm के बारे में जैसा कि हम सबको पता है कि किस तरीके से रिजर्व Bank के द्वारा इसके ऊपर काम किया गया, इसके इसकी जो कुछ नियम कानूनों की जो इन्होंने अवहेलना करी उसकी वजह से एक अनुशासनात्मक जो कार्रवाई है वो पेटीएम के ऊपर करी गई थी रिजर्व Bank के द्वारा। तो पेटीएम ई कॉमर्स कंपनी ने अपने आप को किस नाम से री रीब्रांड करा है, क्योंकि इसका नाम खराब हो गया है, तो ये दूसरे नाम से अपने आप को रीब्रांड कर रहा है और अब, अब इसने अपना नाम क्या कर लिया है, तो पाई रख लिया है। इसको जरूर याद रख लेना, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में आने की संभावना बहुत ज्यादा है। ओके, नेक्स्ट बात कर लेते हैं पहली trans trans women T T T T E के रूप में नियुक्ति हुई है इनकी। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और एग्जाम में आ सकता है क्योंकि ट्रांसजेंडर से संबंधित एक न्यूज है ये। पहली बार Railway ने अपनी पहली ट्रांस वुमेन टी टी ई की नियुक्ति करी है और कहाँ पर करी है, तो दक्षिण Railway में इनकी नियुक्ति करी गई है। इस बात को जरूर ध्यान में रख लेंगे। इनका नाम क्या है, तो इनका नाम है सुश्री गणपति। क्लियर? नेक्स्ट बात कर लेते हैं केपीपी नाम्बियर पुरस्कार के बारे में। तो केपीपी नाम्बियर पुरस्कार इस बार प्रदान किया गया है इसरो के जो अध्यक्ष हैं एस सोमनाथ जी, एस सोमनाथ जी को के के केपीपी नाम्बियर पुरस्कार प्रदान किया गया है, जरूर याद रख लेंगे। ओके।
भारतीय कमांड में अंडर वाटर हार्बर रक्षा और निगरानी प्रणाली का उद्घाटन किया गया है। देखो अंडर वाटर हार्बर रक्षा और निगरानी जो प्रणाली है उसका उद्घाटन किया गया है। जो हमारा जो हमारा भारतीय कमांड है, किस क्षेत्र में बात की जा रही है ये? तो जो अंडमान निकोबार वाला क्षेत्र है, वहाँ पर हार्बर रक्षा और निगरानी प्रणाली की स्थापना करी जाएगी, उसका उद्घाटन करा गया, स्थापना कर ली गई है, उसका उद्घाटन भी कर दिया गया है। और जो हमारे नौसेना के एडमिरल हैं वो कौन है? तो जैसा कि हम सबको पता है, आर हरि कुमार है। कौन है? आर हरि कुमार है। क्लियर। और उनके द्वारा 6 से 9 फरवरी के बीच में जब इन्होंने समुद्री यात्रा करी तो उसके दौरान ही इन्होंने क्या करा, इसका उद्घाटन करा है इस अत्याधुनिक तकनीक का, जिससे क्या होगा, जिससे समुद्र से आने वाली जो भी गतिविधियां हैं, रक्षा से संबंधित जो गतिविधियां हैं, उसकी पूरी जानकारी मिल जाएगी अंडमान निकोबार द्वीप के इस क्षेत्र में। देखो, स्टेम में महिलाओं के सशक्तिकरण के लिए अनावरण किए गए नए पोर्टल का नाम क्या है? जो नया पोर्टल है इसका नाम पूछा जा रहा है। स्टेम में महिलाओं के सशक्तिकरण के लिए इस पोर्टल को लॉन्च किया गया है, इसका नाम है स्वाति। जरूर याद रख लेंगे, क्या नाम है? स्वाति। महिलाओं के सशक्तिकरण के बारे में बात करें तो अभी जो राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया गया है, ओके, तो राष्ट्रीय विज्ञान अकादमी के द्वारा नई दिल्ली में इसकी स्टार्टिंग करी गई है। इसका फुल फॉर्म देखोगे आप तो क्या है, इसके बारे में बात कर लेते हैं। तो महिलाओं के लिए विज्ञान एक प्रौद्योगिकी और नवाचार, जिसको स्वाति पोर्टल बोला गया है, इसकी स्थापना करी गई है, इसका अनावरण किया गया है, है ना, जिससे महिलाओं की शिक्षा, उनके विज्ञान के क्षेत्र में रुचि को बढ़ावा दिया जा सके। 11 फरवरी को ऐसा किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने है ए रामचंद्रन जी के बारे में। ए रामचंद्रन जो चित्रकार हैं उनका निधन हो गया है और नई दिल्ली में इनका निधन हो गया है 88 साल की उम्र में। ये चित्रकार के साथ साथ में शिक्षाविद भी थे, जरूर याद रख लेंगे। केरल से बिलोंग करते थे और केरल के एंटिगल में इनका जन्म हुआ था। संथाल जनजाति से संबंधित थे और संथालों के, के लिए इन्होंने बहुत सारे काम किए थे, बहुत सारे मुठभेड़ में ये शामिल भी हुए थे। तो इनका नाम याद रख लेंगे। शिक्षक और चित्रकार ए रामचंद्रन का दिल्ली में निधन हो गया है 88 साल की उम्र में। क्लियर। इस सेशन में इतना ही। आई होप कि सारे क्वेश्चन आपने बहुत अच्छे से समझ लिए होंगे। फिर कल मिलेंगे नए न्यूज़ के साथ में, नए खबरों के साथ में। टेक केयर, बाय बाय। खूब खुश रहना है, मेहनत करते रहना है और जीवन में आगे बढ़ते रहना है। Take care, bye bye.